जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि इससे पहले हमने फाइनेंशियल अकाउंटिंग यानी FAC paper 5 group 1 CMA inter और भी जो सीए हैं, सीएस हैं, उनके लिए भी जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं वो मैंने प्रीवियस उससे पहले वीडियो बना चुका हूँ। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूँगा, आप जाकर देख ले। बहुत ही आसानी तरीके से मैंने वहाँ पर याद करना, जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है उसका बहुत ही आसानी से याद करना, ये यूट्यूब के इतिहास में एक रिकॉर्ड बनेगा कि इतना इजी तरीके से मैंने याद करना सिखाया। आज मैं Cost Accounting Standards यानी CAS, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं Cost Accounting Standards, और एक जिसको जो कि आपका Paper 8 है, शॉर्ट में उसको CAC, Cost Accounting को शॉर्ट में क्या बोलते हैं, CAC, और ये आपका Paper 8 है Group 1 के लिए। और भी जिनके CA CS में जहाँ पे भी कॉस्ट अकाउंटिंग आप लोग पढ़ते हैं उनके लिए इम्पॉर्टेंट रहेगा। ये जितने भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं इंटरमीडिएट में CMA Inter के, वो सारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत ही आसान तरीके से मैं बताने वाला हूँ। तो आपसे एक ही दरख्वास्त है कि आप क्या करें, हमारे चैनल को अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन पर प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। और मैं डायरेक्ट टैक्सेशन, इनडायरेक्ट टैक्सेशन और भी जितने भी बनते हैं कॉस्ट अकाउंटिंग से रिलेटेड और भी बहुत सारे एमसीक्यू है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, financial accounting, auditing, Group 1, Group 2, सबके लिए मैं उस पर काम कर रहा हूँ और मैं जल्द ही उस पर भी वीडियो दूंगा जो आपके एग्ज़ाम के लिए, जो ऑनलाइन एग्ज़ाम है एमसीक्यू बेस, उसमें इंपॉर्टेंस रहेगा और उसको आपको मार्क्स दिलाएगा। तो चलें मैं शुरू करता हूँ। तो ये जो मेथड है ये निमोनिक्स मेथड है। इसमें सिर्फ आपको 0 से लेकर 9 तक नंबर को याद रखना है और जो मैं अल्फ़ाबेट बताया हूँ यहाँ पे टोटल 17 अल्फ़ाबेट, उसी को याद रखना है। टोटल 26 होता है, उसमें से सिर्फ 17, बाकी कोई अल्फ़ाबेट का कोई इस्तेमाल नहीं करना है। उसी के जरिए, उसी से हम सब कुछ बनाना सिखाएंगे। तो जैसा मैं सिखा रहा हूँ आप सीखें। वन, वन जो है, आप मान लो, आप सपोज आपके पास एक कलम है, आप सीधा रख दो और फिर दूसरा कलम को उसके ऊपर रख दो तो वो क्या बन जाएगा, टी। एक कलम को सीधा रखो, दूसरा कलम को बैंड कर दो तो वो बन जाएगा डी। फिर दो कैसे होता है, 90 डिग्री अगर दो को मूव करेंगे तो वो एन बन जाएगा, 3 को 90 डिग्री मूव करेंगे तो वो एम बन जाएगा। इसका मतलब क्या, 1 का कोड टी और डी है, 2 का कोड एन है, 3 का कोड एम है। 4, हिंदी में 4 को कैसे लिखा जाता है, आर की तरह, यानी 4 का कोड आर है। अपने हाथ की 5 उंगली को देखें और देखने के बाद वो एल शेप की तरह दिखेगा, तो यानी 5 का कोड क्या है, एल।
और एक सीधा सिक्स लिखेंगे, एक उल्टा सिक्स लिखेंगे, तो एक से जी बन जाएगा, दूसरा से जे बन जाएगा। और साथ में आपको सिर्फ उसके साथ याद रखना है सी एच और एस एच। सेवन, एक सीधा सात लिखेंगे, एक उल्टा सात लिखेंगे, तो उससे के बन जाएगा। हिंदी में जो क होता है उसको के से भी लिखा जाता है और सी से भी लिखा जाता है। एट, रोमन एट लिखेंगे तो उसमें फाइव के शक्ल में जो आता है उसको अंग्रेजी में भी बोलते हैं। और जो तीन लकीर बच जाता है, एक लकीर को सीधा खींचेंगे, दूसरा लकीर को ऊपर देंगे और तीसरा लकीर को बीच में देंगे तो एफ बन जाएगा। इसका मतलब क्या है, एट का कोड we और एफ है। नाइन को मिरर इमेज बनाएंगे, नाइन का मिरर इमेज बनाएंगे तो वो क्या बन जाएगा, पी, और उसी को उलट देंगे तो क्या बन जाएगा, बी। यानी नाइन का कोड पी और बी है। जीरो किससे लिखते हैं, जेड से लिखते हैं, और जेड का अपोजिट क्या होता है, एस, यानी जीरो का कोड क्या होगा, जेड और एस। बस इतने को आपको एक बार मेमोराइज कर लेना है और जैसे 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 मैं सिखाया वैसे वैसे एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे। उसके बाद देखिए मैं इसका अप्लाई करके दिखाता हूँ। Cost Accounting Standards जो एक से लेकर चौबीस तक है वो सब मैं आपको याद कराऊंगा। चलिए बने रहे हमारे वीडियो में, शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो जरूर देखें। तो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, देखिए मैं समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले है, अब जैसा कि देख सकते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट। तो क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट कौन करते हैं, जो टाई वाले लोग होते हैं वो हो, वो करते हैं। तो टी का कोड क्या है, वन, आई का कोड नहीं है, ई का कोई कोड नहीं है, ठीक है। तो जितने भी वॉवेल है उनको काट देंगे, ठीक है। तो जो अल्फ़ाबेट वहाँ पे नहीं थे उनको, वैसे जो नहीं रहते हैं उनको भी काट देते हैं, या जो वॉवेल होते हैं उनको भी काट देते हैं। तो टी का कोड कितना होता है, वन, यानी Cost Accounting Standard वन में क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट है। कैपेसिटी डिटर्मिनेशन, मैंने कहा आपने कैपेसिटी डिटर्मिनेशन किया है तो आपने कहा नो, तो एन ओ, तो एन का कोड क्या होता है, दो होता है, और ओ का कोई कोड नहीं होता, उसको कैंसिल कर देंगे। यानी Cost Accounting Standard टू में क्या है, क्लासिफिकेशन, यहाँ पे आपका कॉस्ट अकाउंटिंग टू में क्या बताया गया है, capacity determination, productions and operation overhead. कौन देखती है, तो माँ देखती है। तो एम डबल ए, एम का कोड क्या होता है, तीन, डबल ए को कैंसिल कर देंगे, उस, उस, उसको काट देंगे। यानी Cost Accounting Standard थ्री में क्या है, प्रोडक्शंस एंड ऑपरेशंस ओवरहेड। फिर है cost of productions for captive consumption. क्या तो cost of productions of captive consumption कैसा हो रहा है, अब मैंने पूछा तो आपने बोला कि रॉ में हो रहा है। कैसे हो रहा है, रॉ, रॉ में किया जा रहा है। रॉ और कॉलम होता है ना, तो रॉ में किया जा रहा है। आर ओ डब्ल्यू, आर का कोड क्या होता है, फोर, ओ का कोई कोड नहीं होता है इसलिए कैंसिल, और डब्ल्यू का कोई कोड नहीं होता उसको कैंसिल कर देंगे। तो यानी अकाउंटिंग यहाँ पर जो Cost Accounting Standards है, Cost Accounting Standard फोर में क्या है, cost of production for captive consumption. Average और या इक्वलाइज्ड कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कैसे मेंटेन होता है, तो लॉ के जरिए मेंटेन होता है। एल ए डब्ल्यू, एल का कोड क्या होता है, फाइव, ए का नहीं, डब्ल्यू का कोई कोड नहीं है, इसका मतलब Cost Accounting Standard फाइव में क्या है, एवरेज या फिर equalised cost of transportation. Material cost कौन मेंटेन करते हैं, तो साव लोग मेंटेन करते हैं। मटेरियल कॉस्ट कौन बनाते हैं, तो साव लोग। S H A W, S H का कोड क्या होता है, सिक्स, ए का कोई कोड नहीं, डब्ल्यू का कोई कोड नहीं। तो यानी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स में क्या है, मटेरियल कॉस्ट।
Cost accounting standard six में क्या है? मटेरियल कॉस्ट। एम्प्लॉय कॉस्ट, मैंने पूछा एम्प्लॉय कॉस्ट किस ऐप से मेंटेन किया जा रहा है, तो आपने जवाब दिया कू, तो के डबल ओ कू। तो के का कोड क्या होता है? के का कोड सेवन होता है, डबल ओ को कैंसिल कर देंगे तो इसका मतलब Cost Accounting Standard सेवन में क्या मेंटेन किया जाता है, क्या है? Employ cost. Cost of utilities, मैंने पूछा कॉस्ट ऑफ यूटिलिटीज कितना है, आ, क्या है, तो आपने कहा फ्यू है। कॉस्ट ऑफ यूटिलिटीज क्या है, कितना है, तो आपने कहा फ्यू है। तो फ्यू एफ ई डब्ल्यू, तो एफ का कोड कितना होता है आपका एट, ई का कोई कोड नहीं, डब्ल्यू का कोई कोड नहीं, यानी Cost Accounting Standard एट में क्या कॉस्ट ऑफ यूटिलिटीज है। पैकेजिंग मटेरियल कॉस्ट सबसे ज़्यादा कहाँ लगता है, तो पोस्ट ऑफिस में लगता है, P dot of post office. P का कोड कितना होता है नाइन, ओ का कोई कॉस्ट नहीं है, इसका मतलब Cost Accounting Standard नाइन में क्या है, पैकेजिंग मटेरियल कॉस्ट। उसके बाद देखिए डायरेक्ट एक्सपेंसेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस के पे किस पे डायरेक्ट एक्सपेंसेस पे क्या चार्ज होता है, टीडीएस चार्ज होता है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस पे क्या चार्ज होता है, टीडीएस चार्ज होता है। टी और डी एक साथ आया, जब दो अल्फाबेट, दो एक टी भी कोड एक का है और डी भी कोड एक का है, जब ये दोनों साथ में रहेंगे तो एक ही एक लिखा जाएगा, दो बार एक नहीं लिखा जाएगा। तो यानी टी और डी दोनों एक का कोड होता है और दोनों साथ में है, अलग अलग नहीं है, बल्कि साथ में एक साथ आए हैं, उसके बीच में कोई वर्ड नहीं है। तो यहाँ पे टी और डी के लिए एक लिखा जाएगा, एक ही बार एक लिखा जाएगा। और एस का, एस किसका कोड होता है, तो जीरो का, तो वन जीरो मतलब टेन, तो ten Cost Accounting Standard ten में क्या है, डायरेक्ट एक्सपेंसेस के बारे में बताया गया है। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड कैसे मेंशन किया जाता है, तो डेट वाइज। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड कैसे मेंटेन किया जाता है, तो आपने बोला डेट वाइज मेंटेन किया जाता है, डेट से। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड कैसे मेंटेन किया जाता है, तो डेट से मेंटेन किया जाता है। तो डी ए टी, डी का कोड वन होता है, ए का कोई कोड नहीं, टी का कोड वन होता है और ई का कोई कोड नहीं। जैसा कि मैंने यहाँ पे कहा कि डी और टी दोनों का कोड एक ही होता है, लेकिन उसके बीच में ए है ना, इसलिए वहाँ पर एक दो बार लिखा जाएगा। यानी Cost Accounting Standard इलेवन में क्या है, administrative overhead. Repairs and maintenance cost, मैंने पूछा रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस कॉस्ट कितना हुआ, तो आपने कहा टेन, तो T E N ten, T का कोड वन होता है, ई का कोई कोड नहीं, और एन का कोड कितना होता है, दो होता है। यानी Cost Accounting Standards में कितना में, ट्वेल्व में रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस कॉस्ट है। Cost of service cost centre किस कौन मेंटेन करता है, तो टीम मेंटेन करता है। तो टी का कोड वन होता है, ए का कोई कोड नहीं, ए का कोई कोड नहीं, एम का कोड कितना होता है, थ्री। तो Cost Accounting Standard थर्टीन में cost of service cost centre है। फिर है आपका पॉल्यूशन कंट्रोल कॉस्ट। तो पॉल्यूशन कंट्रोल कॉस्ट के लिए सरकार ने क्या है, डोर, सरकार ने क्या किया है, डोर खोल दिया है। क्या खोल दिया है, डोर खोल दिया है। पॉल्यूशन कंट्रोल कॉस्ट के लिए सरकार ने क्या खोल दिया है, डोर खोल दिया है। तो D double O R, D का कोड वन होता है, ओ का कोई कोड नहीं होता है, आर का कितना होता है, आर का चार होता है। यानी Cost Accounting Standard फोर्टीन में क्या है, pollution control cost. Selling and distribution overhead किसके जरिए किया जाता है, टूल के जरिए। तो टी डबल ओ एल, तो टी का कोड वन, ओ का कुछ नहीं, एल का फाइव। तो Cost Accounting Standard फिफ्टीन में क्या है, selling and distribution overhead. Depreciation and amortisation कैसे होता है, तो डीजे बजाने से होता है, डीजे बजाने से। तो डी का कोड कितना हो गया, वन और जे का कोड कितना हो गया? सिक्स। तो Cost Accounting Standard सिक्सटीन में क्या है? Depreciation and amortization. Interest and financing charges किस पे किया जाता है? डॉक्यूमेंट पे किया जाता है। डॉक्यूमेंट को शॉर्ट में किसमें लिखते हैं? डी ओ सी। डी का कोड कितना है? वन, ओ का कोई कोड नहीं, सी का कोड कितना है तुम्हारा? सेवन। तो Cost Accounting Standard सेवनटीन में क्या है? Interest and financing charges. Research and development cost, तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट कहाँ से पता चलेगा? रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट कहाँ से जानेंगे? टीवी से। तो टी का कोड कितना होता है? टीवी देखने, टीवी देखकर ना, टीवी से जानेंगे। तो टी का कोड कितना होता है? वन। वी का कोड कितना होता है? एट। तो eighteen. Cost accounting cost account accounting standard eighteen में क्या है? Research and development cost. Joint cost कौन मेंटेन करते हैं? टॉप लोग। तो टी ओ पी, तो टी का कोड कितना होता है? वन। ओ का कोई कोड नहीं, पी का कोड कितना होता है? नाइनटीन। यानी Cost Accounting Standards नाइनटीन में क्या होता है? जॉइंट कॉस्ट है। Cost accounting standard, cost accounting standard nineteen में क्या है? जॉइंट कॉस्ट। फिर है cost accounting standard on royalty and technical know how fee. तो कौन कैसे मेंटेन किया जाता है, कैसे दिया जाता है? नंबर्स पे दिया जाता है। Cost accounting standards on royalty and technical know how fee कैसे दिया जाता है? <clears throat> नंबर्स पे दिया जाता है ना। तो नंबर्स को शॉर्ट में कैसे लिखते हैं? एन ओ एस। एन का कोड कितना है? टू। ओ का नहीं, एस का कोड कितना, एस किसका कोड होता है? जीरो का। तो Cost Accounting Standard ट्वेंटी में क्या है? Royalty and technical know how fee. Cost accounting standard on quality control कैसे कहाँ मिलेगा? तो नेट में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? नेट में मिलेगा। तो एन का कोड कितना होता है? दो, ई का नहीं, टी का वन। तो Cost Accounting Standard ट्वेंटी वन में क्या है? Quality control. Cost accounting standard on manufacturing cost कौन करते हैं? तो नाना करते हैं। तो एन का कोड टू होता है, ए का नहीं होता, फिर एन का कोड टू होता है, फिर ए का नहीं होता। तो Cost Accounting Standard ट्वेंटी टू में क्या है? Manufacturing cost. Cost accounting standard on over burden removal cost. तो ये क्या है? एक Cost Accounting Standard का नेम है। तो एन का कोड कितना होता है? दो, ए का कोई कोड नहीं, एम का कोड कितना होता है? थ्री, और ई का कोई कोड नहीं। तो यानी Cost Accounting Standard ट्वेंटी थ्री में क्या है? Overburden removal cost. Cost accounting standard on treatment of revenue in cost statement कौन बनाता है? <clears throat> तो नूर बनाता है। कौन बनाता है? नूर बनाता है। एन का कोड कितना होता है? दो, ओ का कोई कोड नहीं, आर का कोड कितना होता है? फोर। तो Cost Accounting Standard ट्वेंटी फोर में क्या होता है? Treatment of revenue in cost statement. तो इसी तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। <clears throat> Thanks for watching.